अकोला जिला सरकारी एस्वताल में COVID-19 के पॉजिटिव मरीजों के लिए जो बिल्डिंग का चैन किया गया है जिसमें उन्हें रखा जा रहा है उसके आजू बाजू पूरी रेसिडेंसियल इमारते होने की वज़ा से सभी पर संक्रमण के फैलने का खत्रा लगातार बढ़ गया है इन सरकारी प्वाटर्स में रहने वाले करमचारी लगातार पॉजिटिव पेशिंट के निकलने का सलसिला बढ़ रहा है जो कि अकोला जिला प्रशासन की एक बहुत बड़ी चूक है ऐसा आरोप वहां के रहने वाले नागरी को ने लगाया है जब इस पूरे मामले को लेकर हमारे समवाददाता शाहिद इकबाल ने अकोला जी एन सी के डीन डॉक्टर मिनाखशी गजभीये से संपर्क साधा तो उनका कहना था कि जिस तरहा की चूक हुई है उससे हॉस्पिटल के पेशिट की देखभाल करने वाले करमचारियों में यह संक्रमन फैल रहा है उन्होंने सुझाओ दिया कि या तो इस बिल्डिंग को किसी और जगा स्थानांतरित किया जाए या फिर क्वार्टर में रह रहे हैं लोगों को यहां से दूसरी जगा शिफ्ट किया जाए जबकि इस पूरे मुद्दे को लेकर जिलाप्रशासन कि इसी तरह से गम्भीर नज़र नहीं आ रहा है अगर इनकी सुरक्षा यहां पर नहीं है, तो आम नागरिकों की सुरक्षा यह किस तरह से कर सकते हैं, इसी के साथ आप देख सकते हैं, यह होस्टल भी इसी को लगकर है, अगर यह इस तरह की यहां पर चूप COVID-19 और रेसिडेंशल को लेकर है, और दिलकुल उसके सामने ही य सारी चीजे हो रही है, और आपके एक और बात बताते हैं, खास बात ही है, कि इसमें से तीन लोग अब तक यह जो जीम सी कोटर है, जिसके अंदर से तीन लोग अभी तक पॉजिटिव आ चुके हैं, इसी के साथ यहां बेख सकते हैं, यह जो नर्सिंग होस्टल है, इसमें से बीद्दिण को यहां से खटाना चाहिए, और अगर यह बिल्डिंग को यहां से दूर करना यह बहुत ज़्यादा जरूरत थी, यह लापरवाई सरासर आकॉला के परशासन, जिला परशासन की ओर से, यह सबसे बड़ी खामी आकॉला को लेकर है, और आप देख सकते हैं कोई एक बेरिकेटिंग भी यहां लगाई नहीं गई है यह जो रास्ता है सीधा सीधा आना जाना सभी लोगों का यहां से चल रहा है इसी को लेकर हम अभी आपकोला के जो दीन है डॉक्तर मिनाक्षी गजभी इन से इस बारे में चर्चाव कर रहे हैं पॉजिटिव वार्ड है और में प्रॉब्लेम ऐसा है कि यह जो बिल्डिंग है एक तम सेंटर में है और इसके सामने रेसिडेंट हुस्तिल है उसके राइट साइड में परिचर्या हुस्तिल है और लेप में कर्मचारी निवास्तान है तो यह सब जब मैं देख रही हूँ त इनकी जान बहुत सुरक्षित नहीं है ऐसे मुझे समझ रहा है तो इसके लिए जिन्मेदार को नहीं है जिन्मेदार तो वैसे किसी को अपन बोल नहीं सकते लेकिन जिन्हों ने यह बिल्डिंग सिलेक्ट ही है कि रेसिडेंशियल जब आजो बाजो में पूरा एरिया है प जो यह सिलेक्शन हुआ है बिल्डिंग का यह गलत है तो अभी एक ही उपाई मैं इसमें बताना चाहते हूं कि जो यह जो रेसिडेंशियल एरिया है इनको हम कहीं पर स्तलांतरित कर सकते हैं तो इनकी थोड़ा सा जो रिस्क फेक्टर है वो कम हो सकता है क्योंकि एक भी जात मैं चाहितिक वाल आइनन ट्वेंटीफोड़